कल मुंबई सहित राज भर में रिक्ष्वा चालकों का अंदोलन विलंभ शिल्थ के निर्ने के खलाफ और टू चालक अक्रमक कांदी विली के पोईसर में एक दर्दनाख हाथसा सिस्टीवी में कैट ड्राइवर ने ब्रेक की जगा दबाया एक्सलेटर महिला समेथ तीन लोगों को टक्कर मारी महिला की मौत सक्ष और कार माले गिरफता मीरा रोड नगर निगम की बड़ी लापरवाही बायोगैस के खुले कढ़े में गिरने से पांथ साल के बच्चे की मौत मामला दर्च मुंबई थाने और पालखर में होगी भारी बारश अगले चार दिनों तक आएमटी का लट मुंबई थाने और नाशिक वालों का पानी 16 जून से हो जाएगा 8 प्रतीशत महंगा 6 रुपे तक महंगा हो सकता है जन पूने मुंबई रेली आत्रियों के लिए बड़ी खबार इंटा सिटी और डेकेन एक्सप्रेस 28 से 30 जून तक बंद एंसीपी विधायक दिलिप मोहिते पाठल के भतीजे ने कार से बाइक सवारों कुमारी टक कर एक यूवक की मौत दूसरा घायल बारिश के कारण बोरीविली के च्छार कोप में सडक धसी सडक धसने से ट्रक पल्टा अलाके में भारी ट्राफिक जाब थाइलेंड की मैला मुंबई में चला रही थी सेक्स राके रथाने के होटलों में चलता था धन्धा पलस ने 21 जून की रात को गोपनिय कारवाई में पकड़ाओ अंदोलन स्थागित समाप नहीं किया शिंदे प्रतिनिधी मंडल के दौरे के बाद लक्षमन हाखे का बड़ा एलान महराज की राजनीती में हरकम बीजेपी को पहला जटका पूर्व केंद्रिय राज्यमंत्री सूरी कांता पाठिल ने छोड़ी पाठी मराठा और OVC कोटा का मामला पकड़ा तुल धनगर मुस्लिम पर गर्माया मुद्दार अक्षिन के भावर जाल में फसी शिंदे सरकार मुंबई में 2016 की लौट्री वाले घरों की कीमत बढ़ाने की उचना देने पड़ेंगे 10 लाग तक एक्स्ट्रा मुंबई के सिद्विनायक मंदिर में दर्शन के लिए वी आईपी वी वी आईपी दर्शन पास बंद की राय रास ठाकरे की मन से की मांग पाल घर में विवाद के बाद माता पिता को घर से निकाला पड़ा भारी व्यक्ती के खिलाफ एफ़ायार तर्श प्लैटफर्म टिकेट पर टैक्स में छूट फेक एन्वाइस पर लगा जूएस्टी काउंसों के वैठक में लिए गए बड़े फैसले महराश पलस के कारे को प्रभावी और कुशल बनाने के लिए होगा AI का इस्तमाल जिप्टी सुएम देवेंद फडनविस ने की पुष्टी